ऩातेey दोस्तो केसी हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे दोस्तो हर गर का मंदीर उस घर की सबसे पवीत्र और सबसे खास जग़ों में से एक होता है घर में सकाराथमा कुर्जा का पुरभा людей पार्ट और इन चीजों से भगवान नाराज होते हैं और इसका नकारात्मक प्रभाव घर पर पढ़ता है इनसान पर पढ़ता है ऐसी में मंदिर में हमें क्या रखना चाहिए क्या नहीं इस बात का हमें ध्यान जरूर रखना चाहिए चलिए जानते हैं कि घर के मंदिर में क्या रखन चाहिए क्या नहीं रखना चाहिए सबसे पहले घर के मंदिर में मूर्थियों का ध्यान रखें दिकि घर के मंदिर में मूर्थियों की स्थापना नहीं की जाती तो इसलिए घर में हमेशा छोटी से छोटी मूर्थि रखें क्योंकि जब आप बड़ी मूर्थि रखते हैं तो तो केवल एक मूर्थि रखे या जिसमे भ Abhan की आप पूजा करते हैं केवल उनकी तस्वीर घरमें रखे एक से जादा भगवान की मूर्थी अगर आप रख रहे हैं तो सभी भगवान की केवल एक एक मूर्थी आपको एपने घर में मंदिर में रखनी चाहिए सब्सक्राइब ना हो आप इनकी कोई भी सौम्यां अ à हसने वाली दिखाई दे रहे हैं इस के अलावा हनुमान जी के तस्वीर इनकी का लिखनी गणान लाँ घर के मंदिर में कभी भी टूटी फूटी ये खंडित मूर्ती ना रखे उसे तुरंत महाँ से हटा कर विसर्चित कर दीजे ध्यान रखे कि घर के मंदिर में या घर के मंदिर में कोई भी भगवान की टूटी फूटी चटकी मूर्ती ना हो माना जाता है यदि आप तूटी या चटकी मूर्ती घर के मंदीर में रखते हैं तो ऐसा करने से घर में नकारात में कोड़चा का वास होता है तूटी मूर्तियां जो होती है घर में वो नकारात में प्रभाव लाई कराती है पूरजू की तस्वीर बहुसते लोग अपने घर के मंदीर में रखते हैं जो की धर्म में बिल्कुर भी गलत माना गया है कई बार ऐसा देखने में आता है कि लोग भगवान के मंदीर में अपने पूरजू की तस्वीर रख देते हैं ये नुकसा अधायक हो सकता है तो पूरुजु की तस्वीर को भगवान के मंदिर में रखने से घर में सुक्सम्रद्धी और खुशाली में रुका बैटाती है इसलिए इन चीजों का भी आपको ध्यान रखना चाहिए और दूसरी चीज जब आप घर के मंदिर में पूजा करते हैं तो भूस से लोग चावल चड़ाते हैं और सभी देवी देवतों की पूजा में चावल विशिश रूप से चड़ाया जाते हैं लेकिन पूजा के लिए ऐसे चावल का प्योग करना चाहिए जो कि खंडित ना हो तूटे हुए ना हो चावल चड़ाने से पहले आप अग यदी ने हल्दी से पीला करने तो ये बहुत ही शुमाना जाता है इसके अलावा जो आप पूजा पाट करते हैं तो ध्यान रखें कि अधी आपका पूजा का जो दिया होता है वो बीच में बुझ जाता है तो बुझी उद्बती को तुरंत बदल देना चाहिए और दिया हमेशा गाय के घी का ज़लाना चाहिए अधी आपके पास गाय का गी नहीं है तो आप तिल के तल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसके अलावा अपने मंदिर में पूजा घर में जब भी आप मूर्तिया रखते हैं तो कभी वी उनको नगन नहीं रखना चाहिए सभी देवी देताओं को उनकी जो पसंद होती है या उनकी शुबता को धिहान में रखते हुए उन्हें कपड़े जरूर पहना जिस तरीके से मातरानी को चुंदरी उढ़ाया जाती है मंदिर कभी भी सीडी के नीचे नहीं होना चाहिए कभी भूल कर भी बीम के नीचे बैठकर पूजा नहीं करनी चाहिए वास्तु के अनुसार यदि आपके घर में बीम पढ़ा हुए उसके नीचे आप पूजा करते है तो यह आपकी एक आकरता को भंग करते है ध्यान रखें मंदीर हमेशा उत्तर पूर्दिशा में रखें, उत्तर पूर्दिशा मंदीर के लिए सबसे शुप मानी जाती है, कभी भी जमीन पर बैठ कर पूजा ना करें, जमीन पर कोई भी आप आसन बिचाएं, चोपी बिचाएं, उस पर बैठ कर ही पूजा करें, अक्सर हमने देखा पाजमिला पेटकर रखे या मंदिर में अगर कोई ड्रोर बगएर है उसमें रखे क्योंकि घर के मंदिर में माचिस्त रखने से नकरात्मा कोड़ आती है बहुत से लोग तीलिया जलाकर फैब देते हैं ऐसा भी बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए घर के मंदिर के पास साफ में नहीं बनाना चाहिए मजबूरी में यदि आप बना रहे हैं तो इस पर परदा जरूर लगाईए आपने पूजा घर में कभी भी टूटी-फूटी मृता आत्माओं का चित्र ना रखे पूजा घर में दो शीवलिंग, दो शाली ग्राम, दो शंक या दो सूर्य परतिम नहीं रखनी शाहिए, उमीद करती हूं मंदिर से जुड़ी ये जानकारी आप सब के काम आएगी, वीडियो कर पसंद आई और आपको लगा हो कि आपको जानकारी मिली है, वीडियो को फ्रेंट पैबली के साथ में लाइक शर्य जरूर कीजिए, चैनल पर पहली बार मेरी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि ऐसी ये वीडियो को समझे मुल सके, तो चलिए मिलती हूं नहीं वीडियो में नहीं जानकारी के साथ अब तक स्वास्त रहिए, खुश रहिए